नमस्कार दोस्तों, ultimate health and home remedies channel में आप सभी का स्वागत है। Ultimate health and home remedies आपकी सेहत का ख्याल बखूबी रखता है। दोस्तों, अगर मोटापा बढ़ने लग गया है और खाने की आदत बहुत ज़्यादा बढ़ने लग गई है कि आप लोगों की प्लेट में चाहे चार रोटियां हों, पांच रोटियां हों, आप लोग खा जाते हैं, उसके बाद में भी भूख लगने लगती है, तो इस क्रेविंग को कम कैसे करें? इस क्रेविंग को कम करेंगे तभी आप लोगों का मोटापा कम होगा। और कितना भी आप लोगों को दे दें, आप लोगों को कम ही लगता है हमेशा, ऐसा आप लोगों को फील होता होगा, क्योंकि ऐसा सभी को फील होता है जिनका मोटापा बढ़ने लगता है। वो प्लेट में कुछ भी हो, कितनी भी प्लेट हो, कैसी भी प्लेट हो, जैसे ही दिलचस्प लगने लगता है आप लोगों की क्रेविंग्स वैसे ही वैसे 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 बढ़ने लगती है। तो इस चीज़ पर आप लोगों को फोकस करने की ज़रूरत है कि जो स्वादिष्ट भोजन है वो तो आप लोगों को बेहद पसंद आने ही वाला है, लेकिन आप लोगों का मोटापा भी बढ़ने वाला है। तो अगर आप लोग चाहते हैं अपने मोटापे को कम करना, अपन अपने शरीर से प्यार करते हैं, अपने बॉडी से लगाव रखते हैं, तो आप लोगों को क्रेविंग्स कम करनी होगी। तो इस वीडियो में मैं यही बताने वाला हूँ, कुछ टिप्स हैं जो आप लोग अपना सकते हैं अपनी क्रेविंग्स को कम करने के लिए, अपनी भूख को कम करने के लिए। और अगर भूख कम हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली ब्लड शुगर लो होगा और आप लोगों की ये जो खाने की आदत है, इस प्रकार खाने की आदत को आप लोग कम कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और आप लोगों को बताते हैं कि आप लोगों का मोटापा भी कम कैसे होगा अगर आप लोगों की क्रेविंग्स कम हो जाती हैं। तो सबसे पहले है, रात में रोज़ बैठकर लिखें कि आपने पूरे दिन भर में कितनी रोटियां खाई है। मतलब अगर आप लोग ये नोटिस कर लेते हैं कि आप लोगों ने पूरे दिन भर में इतना कुछ खाया है, तो ऑब्वियसली जो होम वाइफ होती हैं, हाउस वाइफ होती हैं वो, या हम लोग कहते हैं ऑफिशियल जो लोग होते हैं वो घर पर बैठकर ही जो है काम करते हैं या ऑफिस में बैठकर काम करते हैं, तो पूरे दिन भर बैठे रहते हैं, तो वो कुछ ना कुछ खाते रहते हैं। तो रात में बैठकर लिखेंगे तो आप लोगों को पता लग जाएगा कि आप लोगों ने इतना कुछ खाया है, तो कल कम कर पाएंगे। अपनी दूसरा है, अपनी रोटियों की संख्या एक साथ ही लें, उसके बाद रोटी नहीं उठाएं। मतलब अगर अपनी प्लेट में आप लोग दो ही रोटियां रख लेंगे तो आप लोग सिर्फ दो ही खाएंगे, उसके बाद में आप लोगों को उठाना नहीं है। इतनी बात आप लोगों को सोचना है, माइंड सेट रखना है, ठीक है। अगर आप लोगों ने दो रोटियां ली हैं अपनी प्लेट में तो दो ही आप लोगों को लेनी है, तीसरी आप लोगों नहीं लेंगे। तीन ले ली तो तीन ही आप लोगों को रखनी है, चौथी आप लोग नहीं लेंगे। ऐसा नहीं है कि सब्जी स्वाद बनने लग गई है तो आप लोग जो है रोटियों की संख्या बढ़ाने लग जाएँ, ऐसा आप लोग नहीं करें। तीसरा है, अपनी प्लेट में अपने मनपसंद की सब्जी नहीं डालें। कभी भी अपनी प्लेट में मनपसंद की सब्जी आप लोगों को नहीं डालनी है, क्योंकि अगर आप लोग पनीर खाएंगे, वार्डरोब्स इस्तेमाल में लेंगे, या आप लोग जो हैं ऐसी सब्जी इस्तेमाल में लेंगे जिसे आप लोग बहुत ज़्यादा खाते हैं, जैसे लहसुन की चटनी बहुत ज़्यादा लोग खाते हैं, तो वो आप लोगों को इस्तेमाल में नहीं लेनी है, जिससे आप लोगों की रोटी की संख्या बढ़ने लग जाएगी। नंबर फोर है, रोटियों को चौड़ाई कम कर दें या रोटियों को पतला रखें। अगर आप लोग रोटियों को पतला रखेंगे और आप लोगों को लगने लग जाएगा कि रोटियों की संख्या तो आप लोगों की फिक्स है कि आप लोगों को प्लेट में तीन ही रखनी है, लेकिन पतली रोटियां होंगी तो आप लोगों का माइंड सेट रहेगा कि हाँ हमने तीन रोटियां खा ली हैं तो अब हम लोगों को आगे नहीं खाना है। और रोटियाँ पतली होंगी तो आप लोगों को ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स जो है वो नहीं लेंगे, तो आप लोगों का जो है मोटापा नहीं बढ़ेगा उससे, तो ये कंट्रोल में हो सकता है। नंबर फाइव है, सब्जी के अंदर अधिक नमक और मिर्च का इस्तेमाल नहीं रखें।
अधिक मिर्च और नमक का इस्तेमाल करने से क्रेविंग्स ज़्यादा बढ़ने लगती हैं। जो स्पाइसी फूड होते हैं वो क्रेविंग्स को ज़्यादा बढ़ाते हैं और आप लोगों को स्वादिष्ट सब्जी लगने लगती है, जिसकी वजह से आप लोग जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा ईटिंग जो है वो करने लग जाते हैं। तो अगर इस चीज़ को कंट्रोल में करना चाहते हैं कि आप लोग खाएं कम और आप लोग जो हैं हेल्दी भी रहें, मोटापा कम रहे, मेटाबॉलिक रेट इंक्रीज़ रहे, फैट लूज हो, तो आप लोगों को स्पाइसी फूड जो है वो नहीं लेना है। तो अपनी सब्जी में नमक और कम जो है वो इस्तेमाल में लेना स्टार्ट कर दीजिए। नमक और कम बिल्कुल कम कर दें, ये कम मान के चलें। नंबर सिक्स पर आता है अपने मोटापे को खाना खाते समय याद रखें। बहुत सारे लोग जो हैं याद नहीं रखते हैं अपने मोटापे को और तीन रोटियों की जगह चार, फिर पाँच, फिर छः ऐसे खाने लग जाते हैं। तो इस बात पर ध्यान रखने लगे जाएं, जब खाना खाएं तो अपने मोटापे को याद रखें, इस बात पर फोकस रखें कि आप लोगों का मोटापा कितना बढ़ गया है। तो इस पूरा डिटर्मिनिस्टिक होकर याद रखें कि यस, आप लोगों का बैली बढ़ गया है, साइड की चर्बी बढ़ने लग गई है, इससे कम हो सकता है। नंबर सेवन है अपनी जेब में अपने मोटापे की फ़ोटो रखें। फ़ोटो रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बार बार याद दिलाती रहती है कि आप लोगों का मोटापा जो है वो कितना बढ़ गया है। तो इस बात पर फोकस रखेंगे कि यस, आप लोगों की साइड की चर्बी इतनी बढ़ गई है, तो आप लोग जो हैं अपने मोटापे को लेकर टेंस्ड रहेंगे, अपने मोटापे को लेकर चिंतित रहेंगे और जहाँ चिंता होने लगती है वहाँ आप लोग जो हैं उस चीज़ को स्टॉप करने लगते हैं। नंबर एट, खाना खाने से पहले खूब पानी पिएं। जो लोग खाना खाने से पहले खूब पानी पीते हैं तो रोटियों की संख्या अपने आप ही कम कर देते हैं और अगर स्वादिष्ट सब्जी नहीं होगी, मिर्च मसाला कम होगा तो आप लोग खाएंगे भी कम ही, तो पानी से पेट भर लेंगे कहते हैं। तो इससे आप लोगों का क्या होगा कि आप लोगों की जो क्रेविंग्स है वो ऑटोमेटिकली धीरे धीरे कम होती जाएंगी। कहते हैं तेरह दिन या चौदह दिन अगर आप लोग अपने खाने में से रोटियों की संख्या कम कर देते हैं तो आप लोग उसी प्रकार से अपनी बॉडी को करने लग जाते हैं, सेट करने लग जाते हैं। नंबर नाइन पर आता है अपना माइंड सेट रखें। माइंड को सेट रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि सुचारू रूप से चलना चाहिए। सुचारू रूप से चलेगा तो आप लोगों की बॉडी हेल्दी रहेगी, अच्छा रहेगी, बॉडी फिट रहेगी। तो इसके लिए आप लोग क्या करें, अपना माइंड सेट रखें कि आप लोगों को इतना ही कुछ खाना है, इतना ही कुछ पीना है। तो उसके लिए आप लोगों को ये चीज़ जो है फिक्स रखनी होगी। तो अगर माइंड सेट रहेगा तो आप लोगों की बॉडी हेल्दी रहेगी और फिट रहेगी। इवन आप लोग ये भी कह सकते हैं कि आप लोग जो हैं खाना कम करने लग जाएंगे, क्योंकि आप लोग हमेशा सोचते रहेंगे कि आप लोगों का मोटापा कितना बढ़ गया है। तो माइंड सेट रखें। नंबर दसवें पर आता है मीठा खाना कम करें। जो लोग मीठा खाते हैं उनकी क्रेविंग्स बढ़ने लगती है। ब्लड शुगर जब हाई होती है तो इंसुलिन हाई होने लगता है और इंसुलिन हाई होता है तो मोटापा बढ़ने लगता है। जाहिर सी बात है, ये एक साइंटिफिक रीज़न है इसके पीछे कि अगर मीठा ज़्यादा खाएंगे तो क्रेविंग्स ज़्यादा बढ़ने लग जाएगी और आप लोगों का इंसुलिन भी ज़्यादा बढ़ने लग जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और इस प्रकार आप लोग अपनी क्रेविंग्स कम कर सकते हैं और मोटापा भी कम कर सकते हैं। धन्यवाद।